देश में इलेक्टोरल बॉन्ड के मुद्दे पर चर्चा जारी है, जिसमें विपक्ष चंदे पर सख्त रूप से उतारू है। सुप्रीम कोर्ट ने पारदर्शिता के मामले पर जोर दिया है और इस योजना को रद्द कर दिया है। सरकार का दावा है कि इलेक्टोरल बॉन्ड पॉलिसी की वजह से ही चंदे की सही जानकारी मिल पा रही है। इसके साथ ही पहली बार देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी पहली बार चुनावी चंदे पर प्रतिक्रिया दी है। pmmodi ने कहा, 2014 से पहले जब चुनाव हुए थे तो कौन सी एजेंसी बता सकती है कि पैसा कहां से आया और कहां गया। हम चुनावी बॉन्ड लेकर आए, इसलिए आज आप बता पा रहे हैं कि किसने किसको कितना पैसा दिया और कैसे दिया, वरना यह पता ही नहीं चल पाता। चुनावी चंदे को लेकर पहले भी विवाद रहा है। आंकड़े बताते हैं कि जो पार्टी सत्ता में रही उसे सबसे ज्यादा चुनावी चंदा मिला है। जब इलेक्टोरल बॉन्ड नहीं थे तब भी सत्ता पक्ष ही चंदा पाने के मामले में सबसे आगे रहता था और फिर जिस दल की सत्ता में आने की संभावना सबसे ज्यादा होती थी उस पर कॉरपोरेट घराने सबसे ज्यादा मेहरबान होते थे। हाल ही में सुप्रीम कोर्ट की याचिकाकर्ता ने भी यह तर्क दिया है, जबकि सरकार का कहना है कि पारदर्शिता लाने के लिए इलेक्टोरल बॉन्ड लेकर आए थे ताकि कोई भी पार्टी अपने आय और व्यय को साफ रखे और चुनाव आयोग को जानकारी देने के लिए बाध्य हो। बात करें उन्नीस सौ बासठ की, तो उस समय देश के प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू, उस वक्त ना तो जनसंघ थी, कोई राजनीतिक जमीन बन पाई थी और ना ही पार्टी के पैसा और दूसरी व्यवस्थाएं संसाधन थे। तब अटल बिहारी वाजपेयी नौजवान नेता थे। वक्ता इतने प्रखर थे कि जब वे भाषण देते थे तो हर कोई इस नौजवान पर फिदा हो जाता था। उन्नीस सौ बासठ में लोकसभा चुनाव हारने के बाद भी पंडित दीनदयाल उपाध्याय वाजपेयी का इस्तेमाल संसद में करना चाहते थे, इसलिए उन्हें यूपी से राज्यसभा भेजा गया। वाजपेयी तीन अप्रैल उन्नीस सौ बासठ को राज्यसभा के लिए चुने गए। उन्हें वह जनसंघ के संसदीय दल का नेता भी चुना गया। विजय त्रिवेदी अपने किताब हार नहीं मानूंगा में लिखते हैं, चूंकि द-, साठ के दशक में जनसंघ बहुत बड़ी पार्टी नहीं बन पाई थी और उसे पैसे की कमी से जूझना पड़ रहा था, क्योंकि ज्यादातर उद्योगपति सिर्फ सत्तारूढ़ कांग्रेस पार्टी को ही चंदा देते थे। तब वाजपेयी अगस्त उन्नीस सौ बासठ में राज्यसभा में एक प्राइवेट मेंबर बिल लेकर आए। इस बिल में कंपनीज एक्ट उन्नीस सौ छप्पन के तहत बदलाव का सुझाव रखा गया था। बिल में कहा गया था कि कंपनियों को राजनीतिक दलों को चंदे देने पर रोक लगानी चाहिए, क्योंकि कंपनियों को अपने शेयर होल्डर्स का पैसा राजनीतिक दलों को चंदे के तौर पर देने का नैतिक अधिकार नहीं है, क्योंकि शेयरधारक कंपनी के विचारों से सहमत नहीं हो सकते हैं। Janta Darbar News में फिलहाल के लिए इतना ही।